अब हम लिटरेरी टर्म के दूसरा जो पहला वीडियो तो हमारा ख़त्म होगा, ये हमारा सेकंड वीडियो है लिटरेरी टर्म से रिलेटेड। ये class second B A second year की लिटरेरी टर्म्स हैं। अब हम इसमें दूसरी जो टर्म है एलिजी, उसकी में आते हैं। एलिजी होता क्या है? एलिजी, ठीक है, आपकी जो सिलेबस है उसमें Elegy इन कंट्री चर्चयार्ड जो थॉमस ग्रे की फेमस पोएम है उसको इंक्लूड किया है, इसलिए तुमको ये एलिजी क्या होता है इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब बात आती है कि एलिजी होता क्या है। एलिजी एक तरह से लिरिकल ही टाइप फॉर्म है पोएम का, और इसमें क्या होता है, हमारे जितने भी इमोशंस होते हैं, फीलिंग्स होते हैं, इनको एक्सप्रेस करने पर बहुत ज़्यादा जोर दिया जाता है कि किस तरह से मतलब जो कैरेक्टर है किसी अदर पर्सन के लिए, जिस जो पर्सन को वो खो चुका है उस पर्सन की या तो सौरों के लिए या तो डेथ हो चुकी है उस पर्सन की, या उसकी कोई न, जो कोई ब्यूटी है वो डिस्ट्रॉय हो गई, तो उसका शोक मनाने के लिए, सौरो दिखाने के लिए, उस पर लेमेंट करने के लिए ये एक पोएम होती है, शॉर्ट पोएम होती है। एक्चुअली जब हमारे जितने भी मतलब पहले था फ्यूनरल सॉन्ग एक तरह से गाया जाता था पहले, मतलब शोक गीत, जैसे दफ क्रिश्चियन जो आज भी वहाँ पर जब किसी को दफनाए जाते हैं तो एक सॉन्ग गाया जाता है, तो वो सॉन्ग उसी जो हमारी एलिजी है इसी का एक तरह से फॉर्म होता है। एलिजी एक लिरिकल फॉर्म ही होती है, ठीक है। इसमें क्या होता है, इमोशंस पर एक्सप्रेस करने पर बहुत ज़्यादा जोर दिया जाता है, ठीक है। इसके अलावा जो एलिजी है वो आपकी morning mourning M O U R N I G एक लेमेंटफुल पोएम है। इसमें शोक को ज़्यादा जोर दिया जाता है इस, और ये सोबर स्टाइल में बहुत ही शानदार स्टाइल में लिखी हुई होती हैं, और ये या तो किसी सीरियसली किसी की डेथ को रिप्रेजेंट करती हैं, जो या तो वो डेथ हो या फिर उस पर्सन के बारे में बात करती हैं जो कोई अब रहा नहीं हो, जिसकी डेथ हो चुकी है। इसमें बेसिकली थीम, इनकी थीम होती है किसी, किसी को लॉस करना समवन को, या किसी की डेथ होना, ये सबसे इम्पोर्टेंट इसके एलिमेंट होते हैं, ठीक है। ये एक पोएम होती है जो सैडनेस को स्पेशली फॉर समबडी है who has died के बारे में बताती हैं। It may explore question about the nature of life, कि किस तरह से डेथ और लाइफ इन दोनों का कैसे रिलेशन होता है और किस तरह की फीलिंग होती है जब हमारा कोई बिलव्ड चला जाता है। तो इस चीज़ को इसमें एल, जो एलिजी होती हैं पोएम, उनमें बहुत अच्छे से बताया जाता है और ये क्वेश्चन अराइज किया जाता है कि डेथ होती क्यों है, इस रियलिटी से हम अगर भागते हैं तो ये रियलिटी हमारे लिए इतनी सैडफुल क्यों है। तो यहाँ जितनी भी एलिजी पोएम है उनमें बार बार यही बात और उसका बहुत लॉन्ग टाइम तक शोक मनाया जाता है कि उस पर्सन का के खोने के बाद में हमें कितना दुख होता है। तो ये आपकी एलिजी है। इसमें क्या होता है, एक तो क्वेश्चन अराइज होता है, लिरिकल फॉर्म में ही होती है, मॉर्नफुल होती है या लेमेंटफुल होती है, दोनों ही होती है सब ये। और इसमें इमोशन को बहुत ज़्यादा, इमोशन के एक्सप्रेस करने पर बहुत ज़्यादा जोर दिया जाता है। और इसकी थीम होती है किसी को लॉसिंग समवन इन डेथ या फिर किसी की ब्यूटी का डिस्ट्रॉय होना। ओके, आपका बेस्ट एग्जाम्पल है इसके लिए।
Elegy written in a country churchyard by Thomas Gray, ठीक है। अब आ जाता है सेकंड आपकी टर्म है ऑड। ये ऑड भी बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत अच्छी टर्म है। इसमें यह बोला है कि ऑड एक लिरिकल स्टेंजा है, ये भी एक लिरिकल स्टेंजा है, लेकिन ऑड में क्या होता है, हमें पोइट के थॉट के बारे में बताया जाता है। जैसे जनरल आपके उसके ग्रेगियन उसको अन्य दो ले लो, ओड की उसकी सॉरी कीट की पोएम ले लो, चाहे मेलनकली वाली ले लो या फिर ऑड ऑन ग्रेशियन अनपो उसको ले दो, किसी भी पोएम को ले दो, तो ये पोएम होती हैं। और इनमें क्या होता है, पोइट अपने जो थॉट है उसको रिप्रेजेंट करता है हमारे सामने, और हम उस छोटी सी चीज़ के लिए उसने क्या थॉट दिया है उस थॉट के द्वारा ही इस पोएम को समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ये एक ये भी लिरिकल स्टेंजा होते हैं। इनमें क्या होता है, एक एलिवेटेड स्टाइल में लिखा जाता है और इसमें किसी या तो किसी पर्सन की या किसी इवेंट की बहुत ज़्यादा उसको ग्लोरीफाई किया जाता है, उसकी प्रेज की जाती है, ठीक है। जो क्लासिकल ओड होती हैं वो ती थ्री मेजर पार्ट की होती हैं, स्ट्रॉफी होती है, एंटीस्ट्रॉफी एंड दी एपॉड होती है। तो इसमें क्या होता है, पहले क्वेश्चन अराइज होता है, आफ्टर that middle में उसका उसको बताया जाता है और थर्ड में उसका कंक्लूजन दिया जाता है कि क्यों ये क्वेश्चन उसने पोइट ने अराइज किया है। तो इस तरह इसकी जो पोएम है वो थ्री पार्ट्स में होती हैं। ये इमोशन को एक्सप्रेस करती हैं, इनकी टोन भी सीरियस होती है, इनका सब्जेक्ट मैटर भी सीरियस होता है। इनका सबसे इम्पोर्टेंट जो साइलेंट फीचर होता है, मतलब मेन जो इनका विशेषता वो है इनकी मैट्रिकल फीट। इनको जो लिखने के लिए जो फीट यूज़ किया जाता है वो मैट्रिकल फीट होता है। तो इस तरह से हम डिफरेंट मैट्रिकल फीट, इस तरह से हम डिफरेंट डिफरेंट लिटरेरी टर्मों के बारे में पढ़ेंगे। जितने भी टर्म दस टेन आपके सिलेबस में टेन लिटरेरी टर्म यूज़ हुई हैं, उन टेन लिटरेरी टर्मों को हम बहुत ईजीली और बहुत ही सिंपल तरीके से पढ़ने की कोशिश करेंगे। Thank you.